चुकि आप लोग भली भात जानते हैं, भारती जीवन की एक विशेस बात है संयुक्त परिवार की प्रथा। हमारी अज्ञान तावश इस सुन्दर प्रथा का भी एक दुश्परिणाम हमारे घरों में पाया जाता है। और वह है ग्रिह कलह जी हाँ। सदा के लिए दुख सागर में डूब जाते हैं। यद्यपी यह कलह अत्यंत साधारन सी बातों पर ही होता है। परन्तु यह अहरनिश सारे परिवार को आग की तरह तपाता रहता है। और किसी भी ग्रिहपत के लिए उसे बुझाना असंभव हो जाता है। यहां तक की जो नया अधीश कचहरी में बैठ कर दुनिया के बड़े बड़े और अत्यंत जटिल मामलों को तै किया करते हैं। उन पर अपना राय अपना मंतव्य दिया करते हैं। उन्हें सुलजाया करते हैं। वे भी अपने घर के मुकदमे का फैसला करने में असमर्थ हो जाते हैं। जो उपाधी प्राप्त डाक्टर भीषण से भीषण प्रान घातक रोगों की चिकित्सा बड़ी सफलता के साथ किया करते हैं। वे भी इस ग्रिह रोग को दूर करने में असफल रहते हैं। इस भारती ग्रिह कलह की भयंकरता इससे अधिक और क्या वर्णन किया जाए भग्मान। इस महा मारी से भारत की रक्षा करें। भक्त राजनर सिंग राम की प्रीय पुत्री कुमरवाई का विवाह एक सुसंपन शिक्षित परिवार में हुआ था और जब से ससुराल गई थी तब से बराबर ही कुलोचित धर्म का पालन पूर्ण रूप से करने की चेश्ठा भी करती थी। वह कभी किसी काम से जी नहीं चुराती थी और सदा सब के लिए आदर भाव और प्रेम का बरताव करती थी। फिर भी घर में बेचारी का मान नहीं था। घर में निरंतर कलह रहता था सास, जठानी और ननद। सभी उस पर व्यंग बान वरसाया करते थे। एक तो वह गरीव घर की बेटी थी, दूसरे उसका पती, वसंत राय, दुर्व्यसनी, लंपट और क्रोधी था। इस कारण उसकी सिकायत भी कोई नहीं सुनता था। वह बेचारी भीतर ही भीतर अपनी व्यथा से नित्य घुला करती थी। इसके अतिरिक्त एक तीसरा कारण और उपस्थित हो गया, इधर उसकी शादी हुए कई वरस बीत गए, परंत उसे कोई संतान नहीं थी। समाज में पुत्र हीना कुल वधूँओं को लोग अभागिनी समझते हैं और इस कारण भी उन्हें बहुत कुछ सहना पड़ता है। लोग उन्हें तरह-तरह के दुरवचन सुनाते हैं और उस पर दूसरा विवाह कर लेने की भी धमकी देते रहते हैं। कुमरबाई और दुखों को तो सही रही थी यह दुख उसके लिए असहनी हो गया। क्यूंकि इसमें उसका दोश ही क्या था अथवा इसके लिए स्वयम वह कर ही क्या सकती थी। कुमरबाई के ससुर स्रीरंगधर महताजी राज्य के एक उच्च पदपर थे। वह स्वयम एक विचारशील तथा दयालु सभाव के पुरुष थे। वह पुत्र वधु के कस्टों से विलकुल अपरचित नहीं थे। और एक मात्र भगवान से अपने दुख सुना कर शंतोश कर लेती थी। कहते हैं जब मनुष्य सब और से आशाएं छोड़ कर केवल एक भगवान को दीनभाव से पुकारता है। तब उसकी पुकार भगवान के कानों में अवश्य पहुंसती है। और फिर भगवान को उस प्राणी का कष्ट दूर किये विना चैन नहीं मिलता। आखिर असहाया कुमर बाई की भी मूक आवाज भगवान तक पहुंच ही गई। और भगवान जी ने उस पर क्रिपा की। वो गर्व होती हुई और धीरे धीरे उसका गर्व साथ आठ मास का हो गया।